Hello guys, हमने पिछले लेक्चर के अंदर Dermis layer के बारे में पढ़ा था। Dermis layer के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं वो उसके बारे में पढ़ा था। तो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने किसके बारे में, स्वेट ग्लैंड और हेयर के बारे में पढ़ा था। आज के लेक्चर में हम Arrector Pilli Muscle और Sebaceous gland के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सो फर्स्ट टॉपिक होगा हमारा Arrector Pilli Muscles, ठीक है। ये मसल्स आपको पढ़ाने से पहले मैं दिखाती हूँ आपकी बॉडी के अंदर कहाँ पे ये होती हैं। देखो यहाँ पे दिख रहा है आपको Arrector Pilli Muscles, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रही है ये क्या है आपकी Arrector Pilli Muscle, और आपको दिख रहा है ये आपके Dermis layer के अंदर प्रेजेंट होती है। और अब आप ये देखो ये ज्वाइन कहाँ होती है आपकी, ये आपके देखो किसके साथ ज्वाइन हो रही है, आपकी हेयर की रूट के साथ हो रही है ना, यानी आपके हेयर के साथ ये क्या हो रही है आपकी आपके हेयर के साथ ये आपकी ज्वाइन हो रही है। तो ये जब आपने पढ़ा है मसल्स के बारे में, मसल का काम आपको पता है कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का। अब जब ये मसल आपके हेयर के साथ अटैच है तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट होगी तो किस पे असर पड़ेगा, आपके हेयर्स पे, यानी आपके हेयर्स इसकी वजह से क्या होंगे, रेज हो जाएंगे। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं। और जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा वो होगा Sebaceous gland के बारे में। अब ये देखो ये आपकी Sebaceous gland है। अब आप ये देखो इसकी भी डक्ट किसके साथ ज्वाइन है, आपकी हेयर के साथ। Sebaceous gland ऑयल सिक्रीट करती हैं, ऑयल जो सिक्रीट करेंगी वो कहाँ जाएगा, आपका हेयर्स के अंदर जाएगा। तो इन दोनों स्ट्रक्चर के बारे में आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे। आपने देख लिया ये Arrector Pilli Muscle है, ये आपके Sebaceous gland है, ये दोनों ही आपकी किसके साथ जुड़ी होती हैं, आपके हेयर के साथ। और ये आपकी कहाँ प्रेजेंट होती हैं, Dermis layer के अंदर, ठीक है। तो अभी आपको पढ़ना है कि आपकी Arrector Pilli Muscles कैसी मसल्स होती हैं, ठीक है। ये लिटिल बंडल्स छोटे छोटे गुच्छों में आपकी स्मूथ मसल फाइबर होती हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए Arrector Pilli Muscle किस तरह की मसल होती हैं, तो आपको पता है आपकी पूरी बॉडी के अंदर तीन ही तरह की मसल होती हैं। ये आपको सर ने लेक्चर के अंदर भी बताया जब वो टिश्यू का चैप्टर करवा रहे हैं आपको। स्केलेटल मसल, कार्डिक मसल, आपका मसल टिश्यू होता है ना, उसके अंदर तीन तरह की ही मसल्स होती हैं, स्केलेटल, कार्डिक और स्मूथ, ठीक है। स्केलेटल जो मसल हैं वो आपकी क्या होती हैं, बोन के साथ कनेक्ट होती हैं, और कार्डिक मसल आपकी सिर्फ हार्ट में पाई जाती हैं। स्मूथ मसल्स आपके बाकी इनको छोड़ के बाकी हर जगह अंदर के ऑर्गन्स में आपकी क्या पाई जाती हैं, आपकी स्मूथ मसल्स, ठीक है। तो ये जो आपकी Arrector Pilli Muscle है ये भी कैसी मसल्स हैं आपकी, स्मूथ मसल्स हैं ये, ठीक है। इनवॉलेंट्री काम है इनका, हमारी इच्छा से ही काम नहीं करती, इनवॉलेंट्री ही ये काम करती हैं। इनमें क्या डिफरेंस है आपका, जो स्केलेटल है इनको हम अपनी मर्जी से मूव कर सकते हैं और इन दोनों को नहीं कर सकते, ये अपने आप मूव होती हैं। बॉडी जब इनको मैसेज देती है तभी ये कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स होंगी, इनको हम अपनी मर्जी से कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कर सकते हैं, ठीक है। Arrector Pilli Muscle आपकी किस तरह की मसल है, स्मूथ मसल्स हैं, और ये आपकी किसके साथ अटैच होती हैं, हेयर फॉलिकल्स के साथ। ये बात मैंने आपको दिखाई है, इनकी अटैचमेंट कहाँ होती है आपकी हेयर्स के साथ। जब ये कॉन्ट्रैक्ट होंगी, अब ये जब ये मसल कॉन्ट्रैक्ट होंगी तो क्या होगा, आपके हेयर स्टैंड इरेक्ट, आपके हेयर खड़े हो जाएंगे ना। जब आपकी ये मसल कॉन्ट्रैक्ट होंगी तो किस पे इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि ये किसके साथ कनेक्ट है आपकी, ठीक है, क्योंकि ये किसके साथ अटैच है, आपकी हेयर्स के साथ। तो आपके हेयर्स इरेक्ट हो जाएंगे और उसके आसपास का एरिया भी कैसा हो जाएगा, रेज हो जाएगा, ठीक है। और इसी को आप बोलते हो गूज फ्लैश या फिर रोंगटे खड़े होना। कभी आपने ऑब्जर्व करना, अब जब भी आप ये फील करो, जब आपके रोंगटे खड़े हों या गूज फ्लैश आपको आए, तब आप देखना जो हेयर होंगे वो इरेक्ट हो जाएंगे और उसके आसपास की skin है वो रेज हो जाएगी, ठीक है। ये आप ऑब्जर्व करके देखना, आपको समझ आएगी फिर ये बात। नेक्स्ट है कि आपकी जो ये मसल्स हैं, ठीक है, ये कहाँ से सप्लाई होती हैं, यानी इन मसल्स को जो सिग्नल है वो कौन देता है, वो कौन देता है आपका सिंपैथेटिक नर्व्स, ठीक है। और जो ये आपकी मसल्स हैं ये स्टिमुलेट कब होती हैं, दो कंडीशन आपकी, फियर और कोल्ड। जब आपको डर लग रहा होता है या फिर आपको कोल्ड, ठंड लग रही होती है, ठीक है, तब ये दोनों मसल जो आपकी मसल्स हैं ये क्या होती हैं, स्टिमुलेट होती हैं और कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, ठीक है। कैसे ये इनवॉलेंट्री मतलब कॉन्ट्रैक्शन करती हैं, शिवरिंग के टाइम ये करती हैं, ठीक है। जब आप कप कपा रहे होते हो ना, तब क्या होता है आपकी शिवरिंग के दौरान क्या हो रहा होता है, आपकी इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन हो रही होती है, ठीक है। शिवरिंग होती ही क्यों है, शिवरिंग आपको वार्मिंग मैकेनिज्म के लिए, ठीक है, आपको मतलब गर्म करने के लिए, जो ठंड लग रही है उसको ठीक करने के लिए, ठीक है। जो आपके इन मसल्स की वजह से हेयर इरेक्ट हुए हैं वो क्या करते हैं, एयर को ट्रैप करते हैं और किस तरह से काम करते हैं वो इंसुलेटिंग लेयर का। ये जो Arrector Pilli Muscle है इसके बारे में आपसे एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, कि ये किस मैकेनिज्म में आपसे काम करती है। प्रीति अग्रवाल करके एक बुक है, उसके अंदर इसका इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है जो मैंने पढ़ा था Arrector Pilli के अंदर, ठीक है। तो वो क्वेश्चन था इससे रिलेटेड कि ये वार्मिंग मैकेनिज्म में हेल्प करती है या कूलिंग मैकेनिज्म में। तो ये किस में हेल्प करती है आपका, वार्मिंग में। आपको ठंड लग रही होगी, वार्म होएगी आपकी बॉडी, कैसे होएगी, जब इन मसल की कॉन्ट्रेक्शन होगी, ठीक है। नेक्स्ट जो टॉपिक आपका वो है Sebaceous gland. Sebaceous gland भी मैंने आपको दिखाई है, दोबारा देख लीजिए आप। Sebaceous gland ये आपकी क्या होती है, Sebaceous gland ये क्या होती है आपकी arrector pili muscle. Sebaceous gland आपकी किसके साथ अटैच है, आपकी हेयर्स के साथ, ठीक है। Sebaceous gland, Sebaceous gland को आप ऑयल ग्लैंड भी बोल सकते हो, ठीक है। इनको आप क्या बोल सकते हो, ऑयल ग्लैंड बोल सकते हो। इनके अंदर क्या होता है आपका, सिक्रीटरी एपिथेलियल सेल्स होती हैं इनके अंदर भी, ठीक है। अब ये ग्लैंड है तो कुछ ना कुछ सिक्रीट करेंगी, इसलिए इनको क्या बोला है, सिक्रीटरी। एपिथेलियल टिश्यू से बनी हुई सेल्स इनके अंदर प्रेजेंट है। ग्लैंड देखो, ग्लैंड अगर तुम्हें सिर्फ ये पूछा जाए कि ग्लैंड क्या होती है, तो ग्लैंड कुछ नहीं है, ग्रुप ऑफ सेल्स ही है, ठीक है, ग्रुप ऑफ सेल्स या फिर आप टिश्यू बोल सकते हो, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे कि ग्लैंड क्या होती है तो आप उसको एक लाइन में जवाब दे सकते हो कि gland is a group of cell या टिश्यू, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी ग्लैंड जो Sebaceous gland है वो कैसे सेल से मिलके बनी हुई है आपकी एपिथेलियल सेल से, और कैसी एपिथेलियल सेल्स होंगी वो जो सिक्रेट करेंगे। क्या सिक्रेट करती हैं आपकी, देखो, they secrete an oily एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंस, ठीक है, एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंस, आपके जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके खिलाफ जो लड़े ऐसा ऑयल ये सिक्रीट करती हैं, ठीक है। उसको आप क्या बोलते हो, Sebaceous gland जो रिलीज करती है उसको आप सीबम बोलते हो या फिर ऑयल बोलते हो, ठीक है। और कहाँ रिलीज करेंगी ये, इनटू the hair. अब जब ये हेयर के साथ अटैच है तो ये कहाँ रिलीज करेंगे उसको, हेयर फॉलिकल के अंदर ही करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कि आपकी ये Sebaceous gland आपकी बॉडी में कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो आपकी बॉडी में ये हर पार्ट में प्रेजेंट होती हैं, सिर्फ दो चीज़ों को छोड़ के, आपके पाल्म और सोल, ठीक है। आपके पाम और सोल में क्या नहीं होते, आपकी ऑयल ग्लैंड्स नहीं पाई जाती। ये आपसे एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आपकी पाम और सोल्स में मतलब कौन सी ग्लैंड नहीं पाई जाती हैं, या फिर आपकी Sebaceous gland कहाँ नहीं पाई जाती हैं, मतलब किसी भी तरह से घुमा के आपसे पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपको कहीं पढ़ने को मिलेगा जब आप तैयारी करोगे कभी। तो आगे है कि ये ग्लैंड नंबर में अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा कहाँ होती हैं, तो ये आपकी स्काल्प पे, ठीक है, आपके हेड पे, फेस पे, एक्सिला और ग्रोइन रीजन के अंदर, यहाँ पे आपकी क्या होती हैं, ये सबसे ज़्यादा नंबर में पाई जाने वाली ग्लैंड्स हैं आपकी Sebaceous gland, ठीक है। किसके साथ अटैचमेंट होती है इनकी, हेयर के साथ अटैचमेंट होती है। नेक्स्ट जो टॉपिक मतलब इसी के बारे में है, that is आपका कुछ आपकी बॉडी में ऐसे ऑर्गन है जहाँ पे हेयर नहीं होते हैं, जैसे आपकी लिप्स हैं, आईलिड्स हैं, निप्पल है ब्रेस्ट की, लेबिया माइनोरा है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन वेजाइना का ही एक पार्ट है, और ग्लैंस पेनिस, मेल के अंदर पाए जाने वाला पेनिस, ठीक है। पेनिस का सबसे मतलब आपका फ्रंट पार्ट जिसको आप बोलते हो that is glans penis. और लेबिया माइनोरा आपने रिप्रोडक्टिव फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर अगर पढ़े तो ये क्या होते हैं, लिप लाइक स्ट्रक्चर होते हैं आपके। तो ये कुछ ऐसे स्ट्रक्चर हैं आपकी बॉडी के अंदर जिनके ऊपर हेयर प्रेजेंट ही नहीं होते। तो अब यहाँ कैसे आपका सिक्रीट होता है ऑयल, तो यहाँ पे जो Sebaceous gland पाई जाती हैं वो इंडिपेंडेंट होती हैं हेयर फॉलिकल के, यानी यहाँ पे हेयर होते ही नहीं है, तो फिर भी ये क्या करती हैं आपका directly on to the surface ये सीबम रिलीज कर देती हैं आपकी, ठीक है, secreting the sebum directly on to the surface. यहाँ पे हेयर नहीं है तो यहाँ पे जो Sebaceous gland पाई जाएंगी वो थोड़ी डिफरेंट काइंड की पाई जाएंगी, ठीक है, जो कहाँ सीधा आपका सरफेस के ऊपर ऑयल रिलीज कर देंगी। नेक्स्ट है आपका functions, functions of sebaceous gland, ठीक है। आपकी जो Sebaceous gland है वो क्या क्या फंक्शन करती है, अब आपको इतना तो पता चल ही गया होगा ये क्या क्या करती हैं। देखो अगर सीबम हेयर के अंदर रिलीज होगा तो बाल सॉफ्ट होंगे आपकी, प्लेएबल यानी फ्लेक्सिबल होंगे, ठीक है, अच्छे से मतलब हवा चलेगी, उड़ेंगे आपके बाल, इतने अच्छे हो जाते हैं इसकी वजह से, फ्लेक्सिबल और शाइनी अपीयरेंस आ जाती है आपकी हेयर के अंदर ऑयल ऑयल की वजह से, ठीक है। आप तीन चार दिन अगर बाल नहीं धोओगे तो आपके बालों में ऑटोमेटिकली ही तेल आ जाता है, चाहे आप बाहर से लगाओ या ना लगाओ, क्योंकि वहाँ पे क्या होती है आपकी Sebaceous gland होती हैं आपके हेयर्स पे। और क्या करती हैं ये, आपकी skin को वाटरप्रूफ बनाती हैं, ठीक है। अगर किसी की skin पे ऑयल सिक्रीट हो रहा है तो वहाँ से वाटर पास नहीं होगा skin के अंदर। और हमने एपिडर्मिस के अंदर भी एक लेयर पड़ी थी जो वाटर प्रूफ बना रही थी आपकी skin को। नेक्स्ट है आपका कि सी ये जो आपका सीबम इसने रिलीज किया आपकी ग्लैंड्स ने, वो बैक्टीरियासाइडल का काम करता है, ठीक है। साइडल वर्ड यूज होता है आपका किलिंग के लिए, किसको किल करने के लिए, बैक्टीरिया। अगर आपकी skin पे कोई बैक्टीरिया वगैरह आ रहे हैं या फंगस आ रही है आपकी, तो जो ये ऑयल यहाँ प्रेजेंट होगा आपकी skin के ऊपर, ये किस तरह से काम करेगा, बैक्टीरियासाइडल और फंगिसाइडल की तरह, ठीक है, और आपको इन्फेक्शन से प्रिवेंट करेगा। नेक्स्ट इसका जो फंक्शन है वो है आपका it also present it also prevent the drying and cracking of the skin, ठीक है। अगर आपकी skin के ऊपर ऑयल होगा तो आपकी जो skin है वो क्रैक नहीं होगी और ड्राई नहीं होगी, सूखेगी नहीं और क्रैक नहीं होगी। स्पेशली कब, जब आप एक्सपोजर में हो बहुत ज़्यादा हीट और सनलाइट के, ठीक है। जब आप सनलाइट और हीट के ज़्यादा कॉन्टेक्ट में आ रहे हो तब उस दौरान आपकी skin ड्राई और क्रैक हो सकती है, लेकिन Sebaceous gland की वजह से जैसे ही ऑयल सिक्रीट होता है आपकी बॉडी पे, आपकी बॉडी मॉइस्ट हो जाती है और वो हीट या सनलाइट की वजह से क्रैकिंग नहीं होगी इनके अंदर, ठीक है। अब नेक्स्ट एक पॉइंट है कि आपकी इन ग्लैंड्स की एक्टिविटी मैक्सिमम मतलब पीक पे कब होती है आपकी, प्यूबर्टी के टाइम पे, ठीक है। इन ग्लैंड्स की एक्टिविटी प्यूबर्टी के टाइम पे इंक्रीज हो जाती है और सबसे कम कब देखने को मिलती है आपकी, एक्सट्रीम ऑफ एजेस में, यानी सबसे छोटे बच्चों के अंदर और बूढ़े लोगों के अंदर आपकी क्या इन ग्लैंड्स की एक्टिविटी कम देखने को मिलती है, यानी Sebaceous gland की एक्टिविटी आपको कम देखने को मिलती है। तो इस लेक्चर के अंदर हमने आज दो चीज़ें पढ़ी हैं आपकी, arrector pili muscle, arrector pili muscle और Sebaceous gland के बारे में। I hope आपको ये दोनों चीज़ें समझ आई हो। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम नेल्स की बात करेंगे। Thank you guys.